नमस्कार आप देख रहे हो बहुजन हलचल आज की ताज़ा खबर मोधी सरकार का बेटी बचा बेटी पड़ाओ का नारा पूरी तरह फेल होता दिख रहा है रोजाना देश के कोने कोने से सर्मसार करने वाली खबरे सामने आती है ऐसा ही एक ताज़ा मामला राजिस्तान से सामने आया है जिसने मनिपूर की घटना को दोरा दिया बता दे की राजिस्तान के आदिवासी बहुल परताबगर जिले में एक महिला को निवस्तर कर गाउं में घुमाने का मामला सामने आया जिसमें अब तक 10 लोगों को गिरफतार किया जा चुका है मुख्य मंतरी अशो गहलोत ने परताब गड़ का दोरा किया और मीडिया को इन गिरफतारियों की जानकारी देते हुए बताया की इस मामले में जिनके भी नाम सामने आएंगे उन पर सक्त कारवाई की जाएगी उन्होंने पीरित महिला से भी मुलाकात की और 10 लाख रुपे की आर्थिक साहता और सरकारी नोकरित देने की गोसना की अशो गहलोट ने कहा की अपरादियों के खिलाफ फास्ट ट्रैक कोट में मुकदमा चलाया जाएगा बता दे की परताब गड़ के धरिया वद की इस घटना के दोरा लोगों ने इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जो वाइरल हो गया पुलिस का कहना है कि उन्हें एक सितंबर की रात आठ बजे वीडियो के जरिये घटना की जानकारी मिली इस मामले की जाच के लिए पुलिस ने 30 टीमों का घटन किया है इस्थान ये पुलिस अब तक साथ लोगों को गिरफतार कर चुकी है और चार अंगे अभी युक्तों को हिरासत में लेकर पूस्ताच कर रही है रास्ते महिला आयोग का कहना है कि घटना के दो दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस की तरफ से कोई कारवाई नहीं की गई राजिस्तान के परताब गड़ में हुई घटना का रास्ते महिला आयोग कड़ी निंदा करता है एक महिला का उत्पीडन किया गया उसे नीवस्त्र किया गया और इसका वीडियो भी बनाया गया घटना को दो दिन बीच चुके है लेकिन पुलिस की तरफ से अब तक कोई कारवाई नहीं हुई है ये स्विकार योगे नहीं है आयोग की चेयर परसन रेखा सर्मा ने राज्य के डीपी जी को आदेश दिया है कि अपराधियों को तुरंत गिरफतार किया जाए और उन पर आई पी सी की उचित धारा के तहत मामला चलाया जाए राजिस्तान सरकार इस बारे में पास दिनों के भीता रिपोर्ट पेस करें ब्योरो रिपोर्ट बहुजन हल चल